Dosto, इस दुनिया में दो तरह के लोग होते हैं। एक होते हैं वो लोग जो तारक मेहता जैसे वाहियत और ज़बरदस्ती हंसाने वाले जो टीवी शोज़ होते हैं उसको देखते हैं और ठहाके लगाते हैं। अगर इससे भी उनका मन नहीं भरता है तो वो दोबारा से रिपीटेड टेलीकास्ट देखते हैं और उससे भी ज़्यादा जोश और जुनून के साथ वो ठहाके लगाते हैं। भाई वाह। और दूसरे होते हैं वो लोग जो इस शो को तो देखते ही हैं, एंजॉय भी करते हैं, लेकिन जब वो अपने जैसे चमन बहारों के बीच में बैठते हैं तो इस शो के जो भी फनी सीन्स होते हैं, हालांकि कौन से होते हैं वो तो मैंने आज तक नहीं देखा, उस पर ये लोग चर्चा करते हैं। और सबसे हैरानी की बात यह है कि ये उस पर हंसते भी हैं। भाई वाह वाह वाह
वाह मोदी जी वाह वाह।
अगर इन जैसे चिलगोज़ों के बीच में क्या अंतर है, इस पर अगर मैं चर्चा करने लग जाऊं तो इस शो को जो है मुझे परमानेंटली बंद करना होगा। लेकिन मैं ऐसा बिल्कुल नहीं करने वाला हूं, क्योंकि आज के इस वीडियो में मैं आपसे चर्चा करने जा रहा हूं कि computer के hardware और software क्या होते हैं और इनके बीच में मेन डिफरेंसेस क्या है, यानी मुख्य अंतर क्या क्या है। नमस्कार, सत श्री अकाल, की हाल चाल, स्वागत है आप सभी का मेरे यूट्यूब चैनल पर जिसका नाम है the NS Show। तो वीडियो शुरू करने से पहले हम आपसे रिक्वेस्ट करते हैं कि हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और जो बगल में बेल वाला आइकॉन है उसको भी आप जाके बजा दें। तो दोस्तों, जब भी आप computer खरीदने की प्लानिंग करते हो तो अक्सर आपका इन दो शब्दों के साथ जरूर सामना होता है। कौन कौन से? एक होता है hardware और दूसरा होता है software. आप ये सोचने लग जाते हो कि भाई ये hardware software होता क्या है और इनके बीच में डिफरेंस क्या होता है। फिर जब आप शोरूम जाते हो, वहाँ खड़े सेल्समैन से जब इस बारे में चर्चा करते हो तो वो आपको ऐसा जवाब देते हैं जिससे आप बिल्कुल भी सेटिस्फाइड नहीं होते हैं और आप जो है निराशा के समंदर में डूब जाते हैं। लेकिन आप चिंता मत करिए, क्योंकि मैं आपको आज इसी निराशा भरे समंदर से बाहर निकालने आया हूं, क्योंकि मैं आपको बताऊंगा कि hardware और software क्या होता है और इनके बीच में डिफरेंस क्या क्या होता है। दोस्तों, hardware जो है वो एक computer का physical part होता है जिसको हम छू सकते हैं और जिसका अपना एक विशेष आकार होता है। Hardware जो है वो दो तरह के होते हैं। एक होता है इंटरनल पेरिफेरल डिवाइसेस, जिसमें शामिल होते हैं motherboard, processor, RAM, CD, DVD ROM, hard disk drive, SMPS, graphics cards, etcetera etcetera. और दूसरा होता है एक्सटर्नल पेरिफेरल डिवाइसेस, जिसमें शामिल होते हैं monitor, keyboard, mouse, printer, joystick, webcam, etcetera etcetera. वही software जो है वो computer का एक लॉजिकल या virtual पार्ट है। कहने का मतलब ये है कि जिसको हम ना तो छू सकते हैं और उसका ना ही कोई आकार होता है। हाँ, उसे हम देख जरूर सकते हैं, उस पर हम काम कर सकते हैं। दोस्तों, software जो है वो दो प्रकार के होते हैं। पहला जो है वो system software होता है, जिसे हम operating system भी कहते हैं। ये software जो है ये सिस्टम को या computer को रन करवाने में काम में आते हैं।
जैसे Windows, Linux, Mac, Ubuntu etcetera. और दूसरा होता है एप्लीकेशन software, जो एक स्पेसिफिक काम करने के लिए ही बनाए जाते हैं। जैसे कि आपको अगर टाइप करना है तो आप माइक्रोसॉफ्ट वर्ड का इस्तेमाल कर सकते हैं, कैलकुलेशन करना है तो माइक्रोसॉफ्ट एक्सेल का इस्तेमाल कर सकते हैं। इसके अलावा अगर आपको एडिटिंग करना है पिक्चर या वीडियोस का तो उसके लिए आता है फोटोशॉप और फिल्मोरा। हालांकि hardware और software क्या होता है इसके ऊपर मैं आगे चलकर डिटेल्ड वीडियो बनाऊंगा, इसलिए मैं बोल रहा हूं कि मेरे चैनल को आप सब्सक्राइब करो और जो बेल वाला आइकॉन है उसको भी आप प्रेस करो ताकि आपको लेटेस्ट वीडियोस की नोटिफिकेशंस मिल जाए। तो चलिए अब हम बात करते हैं कि hardware और software के बीच में क्या क्या डिफरेंस होते हैं। दोस्तों, जैसा कि मैंने पहले ही बताया है कि hardware computer का एक physical part होता है जिसका एक विशेष आकार होता है और जिसे हम छू सकते हैं, और वही software जो है वो computer का लॉजिकल या virtual part होता है। इसे ना तो हम छू सकते हैं और ना ही इसका कोई विशेष आकार होता है। हाँ, इसे हम देख सकते हैं मॉनिटर के जरिए और इस पर हम काम कर सकते हैं। नंबर 2, दोस्तों hardware में शामिल होते हैं CD, DVD ROM, monitor, sound card, graphics card, printer, scanner, router etcetera. वहीं software में शामिल होते हैं Adobe Acrobat, Adobe Photoshop, Microsoft Excel, Microsoft Word, Google Chrome etcetera. Number 3, दोस्तों hardware जो है वो तभी काम कर सकता है जब उसमें हम software को सही तरीके से इंस्टॉल करते हैं, और वहीं software को जो है वो हम hardware के एक स्पेसिफिक डिवाइस में ही इंस्टॉल करते हैं, जिसके कारण हम जो है कोई विशेष काम को कर सकते हैं। दोस्तों software को जो है हम सिर्फ और सिर्फ computer में लगे हार्ड डिस्क ड्राइव में ही इंस्टॉल करते हैं, ना कि ram और processor में। नंबर 4, दोस्तों hardware डिवाइस जो है वो वक्त के साथ साथ पुराना हो जाता है और उसकी जो कार्य क्षमता है यानी वर्कलोड कैपेसिटी है वो भी घटती जाती है। और अंत में क्या होता है, हम अपने hardware डिवाइसेस को कबाड़ी के भाव में बेच देते हैं। ये कड़वा सच है मित्रों। वहीं दूसरी ओर software की जो खराबी है वो सिस्टमेटिक होती है। कहने का मतलब यह है कि वक्त के साथ साथ जो आपके software के जो फाइल्स होते हैं, सपोर्टिंग फाइल्स होते हैं, वो करप्ट होने लग जाते हैं और उनमें से कुछ फाइल्स जो है वो डिलीट हो जाते हैं किसी कारण से, जिस वजह से क्या होता है आपके जो software है वो काम करना बंद कर देते हैं या हैंग होने लग जाता है। नंबर 5, दोस्तों ये पॉइंट जो है ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है, क्योंकि ये अक्सर देखा गया है कि जब भी आपका computer ख़राब हो जाता है, मतलब कहने का कि कोई अगर आपका hardware डिवाइस में कोई प्रॉब्लम आ गई हो, जैसे ram, हार्ड डिस्क, मॉनिटर या processor, आप जब किसी दुकानदार या मैकेनिक के पास लेके जाते हो तो वो आपको कुछ भी वजह बता देते हैं, जैसे कि वो बोल देंगे कि virus के वजह से आपका ये जो डिवाइस है ये ख़राब हो गया है। दोस्तों अगर computer में virus अटैक हो जाए तो hardware पर उसका कोई भी असर नहीं होता, लेकिन वहीं दूसरी ओर software पर और एप्लीकेशंस पर virus अटैक का बहुत बुरा असर होता है, जिसके कारण क्या होता है आपके software जो है हैंग करने लग जाते हैं। इवन कई बार जो है आपके software काम ही नहीं करते हैं। इसके अलावा computer इस्तेमाल करने में आपको कई सारे दिक्कतों का सामना करना पड़ता है जब भी virus का अटैक होता है, क्योंकि virus एक खुद software है, उसका hardware से कोई लेना देना नहीं है। अगर इन फ्यूचर कोई अगर आपको ऐसी बात बोले कि virus के चलते आपका जो computer का hardware डिवाइस है वो ख़राब हो गया है, तो समझ लेना वो बंदा बेवकूफ़ बना रहा है, क्योंकि virus एक खुद software है और उसका काम होता है आपके computer में इंस्टॉल software को करप्ट करना। तो उम्मीद करता हूं दोस्तों आज के इस वीडियो के ज़रिए आपको hardware और software क्या होता है और इनके बीच में क्या डिफरेंसेस है, इसका जो ये कंसेप्ट है वो क्लियर हो गया होगा। तो तब तक के लिए आप खुश रहिए, काम करते रहिए, स्टूडेंट हो तो पढ़ाई करते रहिए और हाँ, ज़िंदगी बहुत ही छोटी है, एंजॉय भी करते रहिए। Jai Hind.